रूस और Ukraine के बीच 55 दिनों से जंग जारी है। Ukraine की सेना को कमजोर माना जा रहा था, लेकिन Ukraine ने रूस की सेना का जमकर मुकाबला और डटकर मुकाबला किया है। इन दिनों पूरे Ukraine में एक Postal Stamp बड़ी चर्चा का विषय बना हुआ है। ये है वो Postal Stamp. इस Postal Stamp को देखिए, इस पे एक युद्धपोत नजर आएगा और साथ ही साथ Ukraine की सेना का एक सैनिक इसमें नजर आएगा। आपको विश्वास नहीं होगा कि इस Postal Stamp को हासिल करने के लिए, खरीदने के लिए लोग 9-9 घंटे कतारों में खड़े हैं। अब आपको बताते हैं कि ये Postal Stamp क्या है और क्यों यहाँ के लोग 9-9 घंटे कतारों में खड़े रहे। देखिए, इन्होंने 9 घंटे इंतजार किया और उसके बाद इन्हें ये Postal Stamp मिला है। दरअसल पूरा मामला क्या है, रूस और Ukraine के बीच 55 दिनों से युद्ध चल रहा है। बीते दिनों ब्लैक सी में मोस्कवा नाम का जो युद्धपोत था, रूस का युद्धपोत था, एक डिस्ट्रॉयर जहाज था, ये पानी में डूब गया। इसमें रूस ने दावा किया कि जहाज में आग लग गई थी, जिसके बाद ये जहाज ब्लैक सी में, सागर में डूब गया। वहीं Ukraine ने दावा किया कि हमारे मिसाइल हमले से रूस का युद्धपोत जहाज पानी में डूब गया। इसे Ukraine अपनी बड़ी जीत बता रहा है और उस बड़ी जीत को लोग जश्न के रूप में मना रहे हैं। मैं Kyiv के इंडिपेंडेंस स्क्वायर पर हूं और ये लंबी कतार देखिए। जब से हम यहाँ युद्ध कवर करने के लिए पहुंचे हैं, इतनी भीड़ को, इतनी कतार को हमने कहीं भी इतने दिनों तक नहीं देखा। ये एक लंबी कतार देखिए और ये लोग घंटों से खड़े हुए हैं। रोज़ सुबह सात बजे, आठ बजे के बाद से यहाँ लंबी कतार लगती है और ये लंबी कतार कई किलोमीटर तक की होती है, सिर्फ एक Postal Stamp हासिल करने के लिए। दरअसल ये जो Postal Stamp है उस पर मोस्कवा जो युद्धपोत है रूस का, उसका चित्र बना हुआ है, साथ ही साथ यूक्रेनी सैनिक का चित्र बना हुआ है और इसे यहाँ के लोग खरीद रहे हैं, एक याद के रूप में खरीद रहे हैं, अपने सेना को समर्थन देने के लिए खरीद रहे हैं, साथ ही साथ अपने देश के सैनिकों के साथ साथ लोगों का मनोबल बनाए रखने के लिए लोग इस Postal Stamp को खरीद रहे हैं और इसीलिए ये लंबी लंबी कतार यहाँ पर लगी हुई है। हमारी नज़रें जहाँ तक जा रही हैं इंडिपेंडेंस स्क्वायर पर, वहाँ आपको ये लंबी कतार देखने को मिलेगी। लोग कह रहे हैं कि छः घंटे सात घंटे तक कतार में खड़े रहने के बाद उन्हें ये Postal Stamp मिल रहा है। हालांकि उन्हें कोई आपत्ति और कोई दिक्कत नहीं है कि वो इतने घंटे तक खड़े रहें और उन्हें ये Postal Stamp मिल जाए। और आपको बता दें कि तेईस ग्रिवनस में एक Postal Stamp मिल रहा है और लगभग छियालीस ग्रिवनस जो यहाँ की करेंसी है उसमें दो मिलता है। तो लोग यहाँ कतारों में खड़े रहने के बाद अपने नंबर का इंतज़ार करते हैं और अंदर जो ये कमरा है, यहाँ पे डाक डाक टिकट यहाँ पर मिल रहा है, एक सरकारी दफ्तर है, अंदर भी एक घंटे का समय लगता है और उसके बाद लोग डाक टिकट लेकर निकल रहे हैं। ये जानकारी मिल रही है कि कुछ पैसे इसके सेना के लिए भी जा रहे हैं, तो ऐसे पर लोगों का देश प्रेम है और अपने देश के सैनिकों का समर्थन है कि वो डाक टिकट को खरीद रहे हैं और जो इसमें पैसे वो यहाँ पर दे रहे हैं उसका एक बड़ा हिस्सा Ukraine के सैनिकों के लिए इस युद्ध में इस्तेमाल होगा। तो ये बड़ी दिलचस्प तस्वीर है। थोड़ा सा कैमरा ऊपर करके दिखाएं आसिफ, दूर दूर तक आपको लोग ही लोग नजर आएंगे। और आमतौर पर हम देखते हैं कि यहाँ जब से युद्ध शुरू हुआ है लोग यहाँ इकट्ठा नहीं होते या फिर सेना इकट्ठा नहीं होने देती है, चूँकि समय समय पर यहाँ पर एयर स्ट्राइक के अलर्ट आते रहते हैं, सायरन बजते रहते हैं और लोगों को सुरक्षित जगह जाने के लिए कहा जाता है। लेकिन दिन के उजाले में लोग लंबी कतारों में खड़ी रहकर यहाँ इस जगह पर वो डाक डाक टिकट खरीद रहे हैं और अपने सेना का इस प्रकार से मनोबल बढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ एक नारा यहाँ पर दिया जाता है, स्लावा यूक्रेना, यानी कि ग्लोरी टू Ukraine, Ukraine की जय हो, इस प्रकार का नारा दिया जाता है। और लोग बड़े ही उत्साह से इस प्रकार के Postal Stamp को खरीद रहे हैं और अपने देश की सेना को साथ ही साथ अपने नागरिकों का हिम्मत बढ़ा रहे हैं। कैमरामैन आसिफ खान के साथ मृत्युंजय सिंह, Kyiv, Ukraine.